साल का आखरी सूरे ग्रहन और दिवाली का त्योहार दोनों एक साथ कहीं आप भी सूरे ग्रहन के साए में दिवाली का त्योहार मनाने तो नहीं जा रहे तो साफधान हो जाएए ऐसा करना पड़ सकता है भारी दोस्तों इस बार सबसे बड़ा confusion यही बना हुआ है कि दिवाली 24 अक्टूबर को मनाई जाएगी कि 25 को क्योंकि इस बार 27 साल के बाद सूरिग रहन और दिवाली का सयोग फिर से बनने जा रहा है ऐसे में बिना किसी दोश के दिवाली का त्योहार किस दिन मनाया जाए और किस शुब मूरत में लक्ष्मी पूजन किया जाए यह जानने ला बहुत जरूरी है तो आपको बता दूँ 24 अक्टूबर को शाम को 5 बच के 28 मिनट से मावस्तिती शुरू हो जाएगी जो 25 अक्टूबर शाम को 4 बजे तक रहेगी तो ऐसे में 24 अक्टूबर को आपको दिवाली का त्योहार मनाना चाहिए और शुब मूरत में लक्ष्मी पूजन कर लेना चाहिए 25 अक्टूबर को सूरे ग्रेंड लगेगा जिसका सू तक 24 अक्टूबर की आधी रात से शुरू हो जाएगा दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए और जादा जादा लोगों में शेयर कीजिए लक्ष्मी पूजन किस शुब मूरत में करना चाहिए ये जानने के लिए मेरा आगला वीडियो जरूर देखिए मुझे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए और इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए जैश्री मांकाज